नहीं हुई है। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने कहा है कि छत्तीसगढ़ के सभी ऐतिहासिक धरोहरों को राष्ट्रीय मानचित्र पर स्थापित करने का प्रयास किया जा रहा है। चंदखुरी में आयोजित माता कौशल्या महोत्सव के समापन अवसर पर श्री बघेल ने कहा कि प्रदेश में राम वन गमन पर्यटन परिपथ परियोजना में शामिल सभी स्थलों का विकास किया जा रहा है।
राम वनगमन पर्यटन परिपथ निर्माण कार्य को हाथ में लिया है, जिसमें सबसे पहले शिवरी नारायण, चंदखुरी, कौशल्या माता के धाम और राजिम में राजीव लोचन भगवान जहाँ विराजे हैं, हमारे छत्तीसगढ़ का सबसे बड़ा तीर्थ स्थल, उसको विकास करने, सौंदर्यीकरण करने का काम हाथ में लिए हैं। लगातार काम चल रहा है। काम अभी पूरा हुआ नहीं है कि लोगों का आना और खासकर इस मंदिर प्रांगण में शनिवार, रविवार, सोमवार को इतनी भीड़ लगती है जिसका कोई हिसाब नहीं। आज जिस प्रकार से लेजर शो का उद्घाटन हुआ, बहुत सुंदर चित्रण, और उसी प्रकार से चंदखुरी के विकास में धार्मिक यात्रियों के सुविधा के लिए बहुत सारे निर्माण कार्य किए जा रहे हैं। इसका उद्देश्य यही है, हम दूर दूर जाते हैं, लेकिन हमारे जो यहाँ छत्तीसगढ़ में जो कुछ है उसको हम लोग अनदेखा कर देते हैं।
इस अवसर पर मुख्यमंत्री ने महोत्सव में उत्कृष्ट प्रस्तुति देने वाले विभिन्न मानस मंडलियों को सम्मानित किया। कार्यक्रम को पर्यटन मंत्री ताम्रध्वज साहू और नगरीय प्रशासन मंत्री डॉक्टर शिव कुमार डहरिया ने भी संबोधित किया। महोत्सव के अंतिम दिन पद्मश्री कैलाश खेर ने भक्तिमय गीतों की एक से बढ़कर एक प्रस्तुतियाँ दी।
छोड़ गया तू, कैसे जिएँगे हम? तू ही किनारा, तू ही सहारा, तू जग सारा, तू ही हमारा सूरज, तू ही तारा। मेरे संग आइए। जय जयकारा, जय जयकारा, स्वामी तेरा साथ हमारा। जोर से। जयकारा, जय जयकारा।
इस मौके पर मुख्यमंत्री ने महिला सशक्तिकरण प्रदर्शनी के साथ ही हथकरघा शिल्प के स्टॉलों का अवलोकन किया।